हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने tecno Spark Go 2024 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, आपके मोबाइल फोन का जो सिम कार्ड है ना, सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर निकाल के उसे सिम ट्रे पे दोबारा से अच्छे से लगाना है। याद रखिएगा कि आपको अपने अपने सिम को जो है सिम ट्रे के वन स्लोट में लगाना है, स्लोट वन में लगाना है, ठीक है ना। इसके बाद फोन के अंदर डाल देना है सिम को, इससे भी नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अब दोस्तों अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है। इसके लिए आपको मोबाइल फोन का ना सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर सबसे ऊपर ये reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। तो ये जो तीन सेटिंग आप देख रहे हैं ना, ये तीनों सेटिंग आपकी फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको इसे नीचे की साइड रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको इस दूसरे पेज पे दोबारा से रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। आपको यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा थोड़ी देर में, ये देखिए network setting have been reset. इस तरीके से आपको ना फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा ये वाला, इसमें रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन का आपको ना एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है। इसके लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको ऊपर की साइड ये SIM card and mobile network पे टैप करना है। इसके अंदर आपको अपने फोन की सिम सेलेक्ट करनी है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये एक्सेस पॉइंट नेम पे टैप करना है। इसका अगला पेज एपीएन का होता है। सबसे ऊपर आपको ये थ्री डॉट पे टैप करना है। आपका ये छोटे से पेज में रीसेट टू डिफॉल्ट लिखा मिलेगा, इसे टैप करना है। आपको नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखिए रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। इस तरीके से फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए फोन का इंटरनेट आपको पहले चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड है सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको इस सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में कंटिन्यू पे टैप करना है। आपको जो है इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते कोई भी, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। फोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड है सिस्टम पे आपको टैप करना है, ठीक है। इसके अगले पेज में आपको ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे erase all data factory reset का ये ऑप्शन टैप करना है। तो इससे आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को है ना रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपके फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।